Hello friends, welcome back to the channel KHOZ INDIA। मैं हूं चंदन। मैं आज आया हूं हीरो शोरूम जो चंदननगर में है, क्योंकि यहां पर आज लॉन्च होने वाला है brand new 2022 edition all over West Bengal में आज फर्स्ट टाइम ये बाइक लॉन्च होगा। स्प्लेंडर के बारे में कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है, लेकिन ये 2022 एडिशन में नयापन क्या है, इसमें क्या फीचर्स है, क्या Price है, क्या स्पेसिफिकेशन है, मैं आपको डिटेल में बताने की कोशिश करूँगा। तो अभी ये, अ, सब कुछ रेडी कर रहा है ये लोग, तो हो जाने दीजिए, उसके बाद मैं आपको डिटेल में दिखाऊंगा। सबसे पहले आप फर्स्ट लुक देख लीजिए। 100 सीसी सेगमेंट में हीरो का एक दमदार बाइक है ये Splendor plus. According to price, mileage and reselling value ये एक अनपैरेलल बाइक है और ये 2022 में ये और भी अपग्रेड होके आए हैं बहुत सारे अप टू डेट फीचर्स के साथ। तो चलिए सबसे पहले कुछ हाईलाइटेड फीचर्स देखते हैं। LED high intention position lamp, मतलब एलईडी डीआरएल इस बाइक में है और ये न्यू कलर न्यू स्टिकरिंग के साथ साइड में हीरो 3D में लिखा हुआ है। ओवरऑल लुक्स पहले से और भी बेहतरीन है। Fully digital meter with digital speed display and caller ID display. और एक हाईलाइटेड फीचर है ये ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। इसी सेगमेंट में ये फर्स्ट टाइम है Bluetooth connectivity with call alert, SMS alert, battery level indicator, ये सारी चीज आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल के डिस्प्ले में देखने को मिलेगा। और इंस्ट्रूमेंट कंसोल में आपको रियल टाइम माइलेज इंडिकेटर भी मिलेगा। ये रहने से आपको और भी बेटर माइलेज मिल सकता है। आपको रियल टाइम माइलेज क्या मिल रहा है वो आप आसानी से देख सकते हो। एवरी 3 सेकेंड में आपको रियल टाइम माइलेज रिफ्रेश मिलेगा। और एक जरूरी फीचर अभी ऑलमोस्ट सारे बाइक या टू व्हीलर में है, वो है यूएसबी चार्जिंग पोर्ट। आप अगर पूरा दिन बाहर रहते हो तो मोबाइल चार्ज देने में आसानी होगा। मोबाइल चार्जिंग पॉइंट बाइक में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, वो भी इंटीग्रेटेड यूएसबी चार्जर के साथ। और इस बाइक में एक एस सेंस एफआई टेक्नोलॉजी है। ये technology means high fuel efficiency और इंस्टेंट पिकअप एंड पावर आपको आसानी से मिलेगा। 2022 में ये स्प्लेंडर प्लस और भी अपग्रेड होके आए हैं। And of course Hero patented I three S technology इस बाइक में आपको मिलेगा। जैसे हीरो के सारे टू व्हीलर्स में अभी आई थ्री एस टेक्नोलॉजी है, वैसे स्प्लेंडर प्लस में भी आपको ये टेक्नोलॉजी मिलेगा। आइडल स्टार्ट स्टॉप सिस्टम, ये स्विच आप हमेशा राइड करते वक्त ऑन रखिए ताकि फ्यूल सेव हो सके। इससे आपका मनी सेव होगा और भी बेटर माइलेज आपको मिलेगा। लेकिन राइड करते वक्त ये स्विच हमेशा प्लीज ऑन रखिए। और एक हाईलाइटेड फीचर जो है ये है साइड स्टैंड इंडिकेटर। अगर साइड स्टैंड आप उठाना भूल गए तो इंस्ट्रूमेंट कंसोल में आप आसानी से देख सकते हो। और most importantly side stand engine cut off भी है। ये एक सेफ्टी फीचर, अगर साइड स्टैंड पड़ा है तो बाइक स्टार्ट नहीं होगा और स्टार्ट करने के बाद अगर साइड स्टैंड पड़ जाए तो इंजन ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएंगे। और ये फीचर भी आपको मिलेगा बैंक एंगल सेंसर। इसका मतलब अगर बाइक चलाते वक्त गिर जाए 45 डिग्री के बाद इंजन ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएंगे। ये एक मेजर सेफ्टी फीचर है। हर एक राइडर का सेफ्टी एक मेजर इशू है, तो उसको दिमाग में रख के ये बैंक एंगल सेंसर हीरो ने इस बाइक में लगा दिया है। और सेफ्टी फीचर को ध्यान में रख के इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम भी आपको इस बाइक में मिलेगा। आप अचानक ब्रेक लगाने से सामने और पीछे वेल कंट्रोल्ड ब्रेकिंग परफॉर्मेंस आपको मिलेगा। और राइडिंग कंफर्ट को दिमाग में रख के हीरो ने इस बाइक में आपको single piece long very well cushion seat दिया है। सिटी राइड हो या फिर लॉन्ग राइड, राइड करते वक्त आपको बहुत अच्छा सीटिंग कंफर्ट भी मिलेगा। तो ये था ओवरऑल हाईलाइटेड फीचर्स। बहुत अच्छा काम किया हीरो ने। इसी रेंज में इस बाइक में इतना कुछ दे दिया है जो बहुत ही कमाल का है, बहुत ही इफेक्टिव है। ऊपर से ये हीरो ब्रांड, माइलेज का भरोसा तो है ही। अगर आप एक बार ये बाइक खरीद ले तो पाँच सात दस साल आप आराम से चला सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और ओवरऑल इंडिया में हीरो का बहुत सारे ऑथोराइज्ड सर्विस स्टेशन भी आपको मिलेगा, सारे स्पेयर पार्ट्स अवेलेबल, कोई दिक्कत नहीं। इजी एंड लो मेंटेनेंस के साथ ये एक माइलेज वाला बाइक है। 2020 में अपग्रेडेड फीचर के साथ ये बाइक है। और आइए आप कुछ डिटेल स्पेसिफिकेशन के बारे में मैं आपको बता दूं। सबसे पहले देखते हैं इंजन के बारे में। 97.2 CC air cooled four stroke single cylinder OAC BS6 compliant engine इस बाइक में है। और इस इंजन में मैक्सिमम पावर है 5.9 kilowatt at the rate 8000 RPM और maximum torque 8.05 newton metre at the rate 6000 RPM। Bore size है 50 और स्ट्रोक साइज है 49.5 mm। Programmed fuel injected engine इस बाइक में है। फोर स्पीड गियर ट्रांसमिशन के साथ ट्यूबलर डबल क्रैडल फ्रेम इस बाइक में आपको मिलेगा। और आप देखते हैं टायर्स एंड व्हील्स, सामने और पीछे ट्यूबलेस टायर है। इसी रेंज में इस बाइक में आपको ट्यूबलेस टायर मिलेगा। सामने और पीछे जो व्हील है उसका साइज है 18 इंचेस और सामने टायर का साइज है 80 बाई हंड्रेड, पीछे भी 80 बाई हंड्रेड टायर साइज है। और सामने टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर आपको मिलेगा और पीछे 5 step adjustable hydraulic shock absorber इस बाइक में है। आप अपनी हाइट के हिसाब से थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हो क्योंकि 5 step adjustable spring loaded hydraulic shock absorber पीछे है।
और single piece very well cushion seat है इसमें। और इसके साथ 12 volt 3 ampere maintenance free battery है। और इंस्ट्रूमेंट कंसोल में आपको neutral indicator, high beam indicator, side stand indicator, I three S indicator, real time mileage indicator, low fuel indicator, ऐसे बहुत सारे इंडिकेटर्स आपको इंस्ट्रूमेंट कंसोल में देखने को मिलेगा। और इसके साथ मैं आपको इस बाइक का फुल डायमेंशन भी बता देता हूँ। ये बाइक का जो लेंथ है ये है 2000 mm, जो विड्थ है वो है 720 mm, 1052 mm हाइट है और जो सीट हाइट है ये है 785 mm। तो अगर आपका हाइट मिनिमम 5 फीट 6 इंचेस भी हो तो आप आसानी से राइड कर सकते हो। और जो व्हील बेस है ये है 1236 mm और 165 mm ग्राउंड क्लियरेंस के साथ जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी है वो है 9.8 लीटर्स। और जो कार्ब वेट है इस बाइक का ओवरऑल अप्रॉक्सीमेट 112 केजीज। कोई डिस्क ब्रेक वेरिएंट अभी तक नहीं आए, ये ड्रम ब्रेक वेरिएंट है। तो डिस्क ब्रेक वेरिएंट आते ही मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा अगर आए तो। और ये बाइक आपको चार कलर वेरिएंट पे भी मिल सकता है, sparkle beta blue, canvas black, pearl white और टॉर्नेडो ग्रे। मुझे पर्सनली अच्छा लगा ये पार्ल वाइट कलर। शोरूम में आते ही मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा pearl white colour, very sophisticated colour है ये पार्ल वाइट, मैं आपको ज़रूर दिखाने की कोशिश करूंगा। और आइए अब मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, इतने सब कुछ देने के बाद इस बाइक का ऑन रोड Price क्या है, ये है 88,750 रुपीज़। टाइम टू टाइम थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, लेकिन ऑन रोड Price अप्रॉक्सीमेटली यही है। और अगर आप ये बाइक इजी फाइनेंस स्कीम में लेना चाहते हो तो इसके लिए डाउन पेमेंट देना पड़ेगा आपको मिनिमम 25,000 रुपीज़। और 3 साल के लिए अगर आप लेना चाहते हो तो हर महीना आपको ई एम आई देना पड़ेगा अप्रॉक्सीमेट 2555 रुपीज़। तो अप्रॉक्सीमेट ई एम आई स्कीम यही है, लेकिन टाइम टू टाइम थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। Very nominal and easy documentation के साथ ये बाइक आप इजीली ई एम आई पे ले सकते हो। और ये जो ई एम आई है ये 36 मंथ्स के लिए है, मतलब 3 साल के लिए है। तो यही था overall Hero Splendor plus XTEC model 2022 edition, brand new model है ये। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक्स बटन के ऊपर प्रेस कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe KHOZ INDIA channel right now. ऐसे बहुत सारे टू व्हीलर के बारे में अपडेट मैं देते रहूँगा। बीच में बहुत दिन गैप हो गया था, लेकिन अभी मैं कंटिन्यू करूँगा, तो please subscribe KHOZ INDIA channel right now. और अगर आप ये बाइक लेना चाहते हो तो प्लीज़ पहले एक बार टेस्ट राइड ज़रूर लीजिएगा, 1-2 किलोमीटर टेस्ट राइड लीजिए, उसके बाद फाइनल डिसीजन लीजिए। और माइलेज आपको approximately sixty five to seventy kilometre per litre mileage आपको मिल सकता है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि आप सर्विस कितना लेट करवा रहे हो और आप ये बाइक कैसे राइड कर पा रहे हो, उसी हिसाब से आपको माइलेज मिलेगा।
अगर चलाते वक्त आप ज़्यादा क्लच यूज़ करो या फिर स्पीड कुछ ज़्यादा कम ज़्यादा कम ऐसे करो तो माइलेज आपको कम मिल सकता है। लेकिन क्लच अगर कम यूज़ हो और speed approximately 35 to 40 kilometre per hour रहे तो माइलेज आपको बहुत ही बढ़िया मिलेगा। टायर का जो एयर प्रेशर है वो भी आप time to time please check करिए, तो आपको ये बाइक का माइलेज अनडाउटेडली बहुत ही बढ़िया मिलेगा। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. और अगर आपके मन में कोई जानकारी है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ, नंबर दे रहा हूँ शोरूम का, आप वहाँ पर फ़ोन करके भी आ, पूछ सकते हो कोई भी इंक्वायरी कलर के बारे में या ईएमआई स्कीम के बारे में कुछ भी, लेकिन प्लीज़ ऑफिस टाइम में फ़ोन करिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. जय हिंद, वंदे मातरम।